आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Question is why is the sea cow so called. अब यहाँ हमें बताना है sea cow को sea cow क्यों कहा जाता है। यहाँ जो डायग्राम हम देख रहे हैं ये sea cow का डायग्राम है। ओके, sea cow का डायग्राम है। बेसिकली sea cow को हम एक और नाम से जानते हैं, इसको हम बोलते हैं मैनिटी। ओके, ये क्या होती है? मैनिटी होती है, जिसे हम sea cow बोलते हैं। अब यहाँ पर देखें तो ये पाई कहाँ पर जाती है? तो ये पाई जाती है मरीन इकोसिस्टम में। ओके, तो ये पाई जाती है मरीन इकोसिस्टम में। अब यहाँ पर देखें तो ये हमारी क्या होती है? मरीन मैमल्स है। ओके, मरीन मैमल्स है। और यहाँ ये जो sea cow है ये फुल्ली क्या होती है? अक्वेटिक होती है। ओके, फुल्ली क्या होती है? एक्वेटिक होती हैं। बेसिकली इनको देखा जाए तो ये बहुत बड़ी होती हैं, लार्ज होती हैं। ऑल्सो ये सबसे इम्पॉर्टेंट बात इसकी ये है कि ये कैसी होती हैं? हर्बीवोरस होती हैं। ओके, ये क्या होती हैं? हर्बीवोरस होती हैं। और यहाँ पे sea cow को sea cow कहे जाने का एक वजह ये भी है कि अगर हम नॉर्मल ऐसे काउ की बात करें जो कि हमारे टेरेस्ट्रियल हैबिटेट पे पाई जाती है, हमारे लैंड पे पाई जाती है, जो कि क्या खाती है? ग्रासेस ज़्यादा खाती है, यानी ये भी हमारे क्या होते हैं? हर्बीवोरस ही होते हैं। के हर्बीवोरस ही होते हैं। इस वजह से हम इसको क्या कहते हैं? sea cow कहते हैं। अब यहाँ अगर हम sea cow की कुछ और कैरेक्टर को देखें तो ये लार्ज मरीन जो मैमल है, इनका जो हेड होता है, ओके, इनका जो हेड होता है ये हम डायग्राम में देख सकते हैं, ये कैसा है? अंडे के आकार का है, एग शेप्ड है। ओके, इनका हेड क्या होता है? एग शेप्ड होता है। ऑल्सो इनमें प्रेजेंट होते हैं क्या? फ्लिपर्स। ओके, sea cow के पास प्रेजेंट होते हैं क्या? फ्लिपर्स प्रेजेंट होते हैं। ओके, फ्लिपर्स प्रेजेंट होते हैं। ऑल्सो यहाँ पर प्रेजेंट होती है flat tail. Okay, flat tail होती है। अब यहाँ sea cow की अगर हम बात करें तो ये जो sea cow है जिसे हम मैनिटी बोल रहे हैं, ये अपने बहुत ज़्यादा लार्ज स्ट्रक्चर की वजह से हंट की जाने लगी है। ओके, इसका लार्ज स्ट्रक्चर है, इस वजह से इसे क्या कर रहे हैं लोग, खाने में क्या कर रहे हैं, यूज़ कर रहे हैं। ईटन बाय, यहाँ पे हम लिख दे रहे हैं ईटन बाय।
अदर्स के, ये दूसरों के क्या होती है, खाने के लिए यूज़ करी जा रही है। ये इस वजह से भी यूज़ करी जाती है क्योंकि एक तो ये लार्ज स्ट्रक्चर में होती है, दूसरा ये कि ये बहुत ही ज़्यादा क्या होती है, स्लो होती है, बहुत ही ज़्यादा तेज़ी से ये भाग नहीं सकती, और ये क्या होती है, लोलिंग नेचर की होती है। ओके, ये दूसरों पे बहुत ही जल्दी क्या कर लेती है, ट्रस्ट कर लेती है, बहुत ही लोलिंग नेचर होता है, इस वजह से लोग इसका क्या कर रहे हैं, शिकार कर रहे हैं। तो यहाँ पर why is the sea cow is so called, तो यहाँ पर ऑप्शन दे रहा है its shape is like cow, तो ये बिल्कुल गलत बात है। यहाँ पर देखिए इनकी क्या है, हैबिटेट अलग है, ये मरीन में है और काउ की बात करें तो ये होती है टेरेस्ट्रियल में, तो इसका शेप एक जैसा नहीं हो सकता। सेकेंड ऑप्शन कह रहा है it has four chambered stomach, तो ये भी बिल्कुल गलत है क्योंकि इनका जो इनकी जो स्टमक का बनावट होता है या फिर अगर हम टेरेस्ट्रियल एंड मरीन इकोसिस्टम की बात करें उसमें जितने भी एनिमल्स प्रेजेंट होते हैं इनकी जो बॉडी स्ट्रक्चर होती है वो अलग होती है। सो हमारा ऑप्शन टू हमारा यहाँ रॉन्ग है। इट मूव्स लाइक काउ, तो ये बिल्कुल गलत बात है। अगर हम यहाँ पर देखेंगे तो मरीन है ये, इस वजह से ये तैरती हैं और इकोसिस्टम की अगर हम बात करें या फिर टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम की बात करें तो वहाँ पर अगर जो काउज होते हैं ये क्या करते हैं, ये तैरने का काम नहीं करते हैं, तो ये बिल्कुल गलत है। ऑप्शन थ्री भी। फोर्थ ऑप्शन कह रहा है it feeds on sea weeds and marine grasses. अब ये जो हर्बीवोर्स होती हैं, ओके, ये क्या होती हैं, हर्बीवोरस, और हर्बीवोरस होने की वजह से बेसिकली जो sea cow होती हैं ये सी वीड को खाती हैं एंड मरीन ग्रासेस को खाती हैं, तो ये बिल्कुल सही बात है। इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर हमारा ऑप्शन फोर हो जाएगा।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।